ओके, तो कल की वीडियो में जो है हमने वाणिज्य काल जो है डिस्कस किया था कि तो हम लोग जो डिस्कस कर रहे थे वो था कि ब्रिटिश काल में किस तरीके से भारतीय अर्थव्यवस्था पूरी तरह से प्रभावित हुई थी उसके बारे में। तो एक वीडियो मैंने जो है अपलोड कर दिया था, ये पार्ट टू है, ठीक है, जिसमें हम डिस्कस जो करने वाले हैं वो करेंगे। इसमें तो रजनी पामदत्त वाला जो बाकी रह गया था वो कवर करेंगे। उसके बाद जो है दादा भाई नारोजी ने क्या विचार दिए थे और आरसी दत्त के क्या विचार थे, ये हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अनौद्योगिकरण जो कि रजनी पामदत्त के द्वारा जो है बताया गया दूसरा चरण है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने जो है इंडिया टुडे नामक पुस्तक में अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था पे जो जो प्रभाव पड़े थे उसको तीन चरणों में बताया है, वाणिज्यिक, औद्योगिक और वित्तीय पूंजीवाद। तो औद्योगिक और वित्तीय पूंजीवाद जो है हम आज डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अनौद्योगिकरण जिसे वो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कहती हैं। तो कहा जाता यह है कि भारत में 1800 से 1850 के बीच के काल को जो है अनौद्योगिकरण या विऔद्योगिकरण कहा जाता है, ठीक है। किसने कहा है? रजनी पामदत्त ने कहा है। किस पुस्तक में? तो इंडिया टुडे में कहा है। तो कहा यह जाता है कि 1765 से 1785 के बीच इंग्लैंड में जो है कई सारी मशीनों का आविष्कार हुआ था, जैसे कि हरग्रीव्स ने जो है कताई की मशीन का आविष्कार किया, जेम्स वॉट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया, आर्कराइट ने वाटर फ्रेम का आविष्कार किया और कार्टराइट ने जो है वाटर लूम का आविष्कार किया था। इन सभी आविष्कारों का परिणाम ये होता है कि ब्रिटेन में जो है औद्योगिक क्रांति आती है। अब औद्योगिक क्रांति से क्या-क्या नुकसान होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था किस तरीके से भारत का जो हाथ से बनाए जाने वाला जो कपड़ा वगैरह होता है, उद्योग वगैरह होता है, वो पूरी तरह से तहस नहस हो जाता है। इस पर जो है विलियम बेंटिक कहते हैं कि इस दुर्दशा का व्यापार के इतिहास में जोड़ नहीं, भारतीय बुनकरों की हड्डियां भारत के मैदान में बिखरी पड़ी हैं। ठीक है, ये किसने कहा है कि भारतीय बुनकरों की हड्डियां जो है भारत के मैदान में बिखरी पड़ी हैं? ये कहा है विलियम बेंटिक ने। ये कहते हैं औद्योगिक क्रांति के पश्चात। ठीक है, अब क्या है कि ब्रिटिश सरकार जो है भारत में रेल का निर्माण करती है। तो रेल का निर्माण जो है वो क्यों किया गया था? रजनी पामदत्त बताती हैं कि जो रेल थी उसका निर्माण इसलिए किया गया था ताकि जो ब्रिटिश सरकार है वो भारत के कच्चे माल को देश के अंदरी हिस्से तक जो है या कहें कि बंदरगाहों तक ले जा सके, और दूसरा सेना को दूर दूर दराजों तक भेज सके ताकि विद्रोह दबाने में आसानी हो। ठीक है, क्योंकि भारतीय जो होते थे छोटी छोटी बातों पर विद्रोह करते थे, तो उन्हें इस बात का डर रहता था, तो इसीलिए जो है उन्होंने इस तरीके की रेल व्यवस्था चलाई कि सेना जो है एक स्थान से दूसरे स्थान जल्दी से पहुंचाई जा सके और विद्रोह पर जो है नियंत्रण बनाया जा सके। और रेल के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। भारत में पहली रेल जो है वो रेल लाइन अठारह में बिछाई गई थी मुंबई से ठाणे के बीच में। और रेल का आविष्कार जो है, रेल का आविष्कार नहीं मतलब कि रेल की जो लाइन है वो बिछवाई गई थी लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी को आपको याद रखना है, ठीक है। और उसके बाद लॉर्ड कर्जन का नाम भी आपको याद रखना है कि क्योंकि लॉर्ड कर्जन जो थे इन्होंने रेल लाइन का सर्वाधिक विस्तार किया था, ठीक है। हालांकि शुरुआत तो की थी लॉर्ड डलहौजी ने, लेकिन जो लाइनें और विस्तृत करवाई थी वो करवाई थी किसने, तो आपको याद रखना है लॉर्ड कर्जन ने। और कार्ल मार्क्स जो हैं, कार्ल मार्क्स ने इसे जो है आधुनिक युग का अग्रदूत कहा है, ये भी आपको याद रखना है। सूती वस्त्रों की प्रथम मील जो है अठारह सौ तिरपन में कवास जी नाना भाई के प्रयासों से 1904 से 5 तक, ठीक है, कवास जी नाना भाई के द्वारा स्थापित की गई थी। और, और कहा जाता है 1904 से 1905 तक कुल दो सौ छियासठ, ठीक है, छियासठ कपड़ों के मील जो है बना दी गई थी। और विश्व युद्ध की समाप्ति पर जो है हार्डिंग महोदया ने 1916 में सर थॉमस हॉलैंड के नेतृत्व में एक भारतीय औद्योगिक आयोग की स्थापना की थी। आपको याद रखना है कब बना था भारतीय औद्योगिक आयोग, तो 1916 में बना था ये, ठीक है। किसने बनाया था, तो सर थॉमस हॉलैंड ने। अब आपको जो याद रखना है वो ये कि भारत में प्रति व्यक्ति आय का अनुमान जो है किन किन ने लगाया था और कितने कितने रुपए में लगाया था, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। तो दादा भाई नौरोजी जो प्रति व्यक्ति आय बताते हैं अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ में बीस रुपए, ठीक है। लॉर्ड कर्जन जो है 1901 में इन्होंने प्रति व्यक्ति आय बताई थी तीस रुपए। विलियम डिग्बी जो थे इन्होंने अट्ठारह रुपए बताई थी। और वी के आर वी राव जो थे इन्होंने 1931 में प्रति व्यक्ति आय जो है भारत की वो बासठ रुपए तक बताई थी, ठीक है। अब दादा भाई नौरोजी के के प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाने वाले जो है ये प्रथम राष्ट्रवादी नेता माने जाते हैं। याद रखना आपको, प्रथम राष्ट्रवादी नेता ऐसे कौन से थे जिन्होंने राष्ट्रीय आय का या कहें कि प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाया था, तो वो थे दादा भाई नौरोजी, ठीक है। और राष्ट्रीय आय का प्रथम वैज्ञानिक जो है, वैज्ञानिक आकलन जो है वो किसने किया था, तो doctor V K R V Rao ने किया था, ठीक है। वैज्ञानिक आकलन अगर पूछे तो आपका आंसर होगा doctor V K R Rao ने। धन का बहिर्गमन सिद्धांत जो है या कहें कि ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी जो है वो किसके द्वारा दी गई है, तो आपको याद रखना है ये दी गई है दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ठीक है। हालांकि इन्होंने आर्थिक शोषण जो हुआ था उसके ऊपर लिखा था ये सब, और ये धन के बहिर्गमन शब्द जो है ये दिया गया था रनाडे के द्वारा, ठीक है। इन्होंने जो है इसको ये संज्ञा दी थी। तो दादा भाई नौरोजी जो थे इन्होंने 2 मई अठारह सड़सठ को लंदन में आयोजित ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की बैठक में अपने पेपर, जिसका जो शीर्षक था वो था इंग्लैंड डेप्ट टू इंडिया, हिंदी में धन का बहिर्गमन सिद्धांत दिया था। याद रखना है आपको, India डेप्ट to sorry England डेप्ट to India में कौन सा सिद्धांत दिया है, तो धन का बहिर्गमन का सिद्धांत दिया है। अन्य कई सारे और भी लेख थे दादा भाई नौरोजी के, जैसे कि poverty and un British rule in India अठारह सौ सड़सठ में लिखी गई थी, the wants and mean of India अठारह सौ सत्तर में लिखी गई थी, on the commerce of India अठारह सौ इकहत्तर में लिखी गई थी। दादा भाई नौरोजी ने जो है धन की निकासन को अनिष्टों का अनिष्ट यानी इविल ऑफ ऑल इविल की संज्ञा दी है। उसके बाद आरसी दत्त आते हैं, इन्होंने भी जो है भारतकाआर्थिकइतिहास जो है बताया है और ये प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे और राष्ट्रवादी नेता भी थे। इनकी जो किताब है वो है economic history of india, उन्नीस सौ एक में जो है प्रकाशित हुई थी। उनके अनुसार, उनके अनुसार जो है भारत के सकल राजस्व का लगभग आधा हिस्सा जो है, ठीक है, लगभग आधा हिस्सा जो है प्रतिवर्ष बाहर ले जाया जाता था, ऐसा कहा है किसने, तो आरसी दत्त ने कहा है, रमेश चंद्र दत्त ने कहा है। ठीक है, दत्त महोदया ने ही जो है धन के बहिर्गमन को एक बहते हुए घाव की तरह बताया है। ठीक है, जितने भी लाइन्स हैं, जो पॉइंट्स हैं, ये आपको याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में यहाँ से पूछे जाते हैं सवाल। ठीक है, तो ये भी आपको पता होने चाहिए। तो इस प्रकार जो है हमने जो डिस्कस किया वो था रमेश चंद्र दत्त के का सिद्धांत, ठीक है, और दादा भाई नौरोजी वाला, और उसके बाद रजनी पाम दत्त के द्वारा। तो रजनी पाम दत्त वाला जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा गया था तो आप उसे देख सकते हैं। ठीक है, पहली वाली वीडियो जो है उसमें मैंने इसको डिस्कस किया है काफ़ी विस्तार से। ठीक है, तो थोड़ा मैं फिर से एक बार आपको बता देता हूँ। जैसे कि रजनी पाम दत्त जो है, इन्होंने इंडिया टुडे नामक पुस्तक लिखी थी, जिसमें इन्होंने जो है भारतीय अर्थव्यवस्था पर ब्रिटिश का क्या प्रभाव पड़ा इसको तीन वर्गों में विभाजित करके जो है बताया है। पहला है वाणिज्य काल, दूसरा है अनौद्योगिक काल और तीसरा था वित्तीय पूंजीवाद। तो वित्तीय पूंजीवाद जो है, वाणिज्य काल की अगर हम बात करें तो सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ तेरह तक था। उसके बाद अनौद्योगिकरण की अगर हम बात करें, जिसे वो विऔद्योगिकरण भी बताती हैं, अठारह सौ तेरह से अठारह सौ अट्ठावन तक था, ठीक है ना, इसका काल। और तीसरा जो उन्होंने बताया था वो बताया था वित्तीय पूंजीवाद, अठारह सौ साठ के बाद का जो काल था, ठीक है। और फिर मैंने पहले की वीडियो में आपको बताया था, इससे पहले जो मैंने अपलोड की थी स्थायी बंदोबस्त के बारे में, जो कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लाई गई थी सत्रह सौ तिरानवे में, ठीक है। वो वीडियो एक बार आप ज़रूर देख लें, ठीक है, क्योंकि वहाँ से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए ये इसका पार्ट टू है, पार्ट वन जो है वो पहले वाला ही वीडियो है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, और पहले की वीडियोस के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, और इस वीडियो के एंड में भी जो है आपको लिंक मिल जाएगी। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.